Hello everyone, welcome back to our channel ISC Steno. I am Miss Janvi and आज हम कवर करने वाले हैं बाकी के 26 के बाद के क्वेश्चंस। इससे पहले वाली वीडियो में हमने कवर किए थे आपके 1 से 25 तक, ठीक है। अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो एक बार दोबारा देख लेना ताकि आपके वो कंसेप्ट मिस ना हो। काफी अच्छे क्वेश्चंस थे और हमने जो है उसे शॉर्ट ट्रिक से सॉल्व भी किया था एंड हो सकता है अगले साल वाले एग्जाम में कुछ उसके बेस के ऊपर कंसेप्ट के ऊपर आ जाए, ठीक है। सो अब स्टार्ट कर लेते, देर नहीं करते, क्वेश्चन नंबर 26 से। क्वेश्चन नंबर 26 कह रहा है select the option that is not embedded in the given figure as its part. मतलब एक इमेज दे दी है और बोला है इसमें से कौन सी इमेज जो है इसको बिलोंग नहीं कर रही इस फिगर को। पहले वाली जो है ये कर रही है, हम यहाँ देख पा रहे हैं ये वाला इसके अंदर है। आपकी सेकंड वाली हम देख रहे हैं, सेकंड वाली जो है काफी डिफरेंट इमेज है, यहाँ पे नहीं बन रही, तो ये जो सेकंड वाला है इसका आंसर रहेगा। पहला वाला आपका गलत हो जाएगा बिकॉज ये बोल रहे हैं कि कौन सी वाली नहीं बिलोंग करती, ऊपर वाली बिलोंग कर रही है इसलिए हमने उसे क्रॉस किया है। सेकंड वाली डिफरेंट है, ये वाला आंसर रहेगा क्योंकि थर्ड वाली भी इसी में दिख रही है हमें, यहाँ पे, यहाँ पे दिख रही है और फोर्थ वाली भी दिख रही है ये अगर हम बड़ा इमेज देखें तो, ठीक। तो इसका आंसर क्या होगा, सेकेंड वाला। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ट्वेंटी सेवेंथ क्वेश्चन। ट्वेंटी सेवेंथ क्वेश्चन में बोल रहे हैं if the sum of a number is square and its cube is 584, मतलब कोई ऐसा नंबर है जिसका स्क्वायर और क्यूब क्या है बनके 584 बन रहा है, तो वो नंबर क्या है, हमें वो नंबर फाइंड आउट करना है। अब ये जो होते हैं ना ऑप्शन बेस्ड होते हैं, आपको ऑप्शन लेके करना पड़ता है, ठीक। इसमें कोई स्पेसिफिक फॉर्मूला नहीं होता। तो जैसे मैं एक रैंडम ऑप्शन ले लेती हूँ सिक्स्थ वाला, ठीक है। तो हम करके देख लेते हैं। एक नंबर है जिसका स्क्वायर और क्यूब का सम क्या आएगा, आना चाहिए 584, बट इसका क्या आ रहा है देखते हैं। 6 हो गया, 36, फिर 6 का क्यूब 216, पर इसका सम क्या आ रहा है 258 आ रहा है, यानी ये नंबर तो नहीं है। फिर अगला देख लेते हैं एट्थ वाला, एट, एट का स्क्वायर और 8 का क्यूब क्या बन रहा है, एट, एट एट जो सिक्सटी फोर, फिर 8 का क्यूब कितना हो गया 512। जब इनका सम करेंगे तो आंसर आ जाएगा 584। मतलब 584 किससे बन रहा है, 8 से बन रहा है, यानी जो 8 था वो ऐसा नंबर है जिसका हम स्क्वायर करते हैं और जब क्यूब करते हैं तब क्या आंसर आता है, 584 आता है। तो इसका आंसर क्या हुआ आपका, सी पार्ट 8 आंसर है इसका, ठीक। अगला क्वेश्चन आ रहा है ट्वेंटी एट्थ वाला, जिसपे बोल रहे हैं select the figure that will replace the question mark in the following series. अब इसके अंदर क्या है, आपको 5 इमेजेस दी गई हैं जिसमें बोला है कि इस लास्ट इमेज में क्या आएगा। अब ये नॉन वर्बल का क्वेश्चन होता है, हमें इसको थोड़ा सा टेक्निक से देखना पड़ेगा। जैसे पहला वाला है ये, मैं पहली इमेज ले रही हूँ। पहली इमेज में क्या हो रहा है, ये वाली फिगर कहाँ जा रही है, यहाँ जा रही है, यहाँ आ गई। फिर सेकंड वाली फिगर कहाँ जा रही है, ये मिडिल में जा रही है, और थर्ड वाली ये लास्ट में आ गई, ये लास्ट में आ गई दिख रही है यहाँ पे।
ये यहाँ आ गई, ये यहाँ और लास्ट में। अब हमने देखा अगली वाली इमेज, अगली इमेज में क्या हुआ, ये जो फिगर थी आपकी ये कहाँ शिफ्ट हुई, कोने में आ गई, और जो आपकी मिडल में थी ये साइड में आ गई, और जो ये साइड में इमेज थी ये वापस इधर से इधर आ गई। यानी एक चीज़ तो पता चल गई कि जो ये स्टार है आपका, या तो ये लेफ्ट आएगा या तो राइट आएगा। अब लास्ट वाली में देख लेते हैं, लास्ट वाली में क्या हो रहा है, ये यहाँ पे, यानी इसका ऑपोजिट कहाँ बनेगा, यहाँ बनेगा, ये स्टार यहाँ आ जाएगा, ठीक, ये स्टार यहाँ आ गया। अब ये जो था आपका ये कहाँ आएगा, ये इधर आएगा फिर से, तो यानी ये ऐसे बन जाएगा यहाँ पे, इतना हो गया। इसके बाद हमने देखा आपका जो ये, आ, ये क्लाउड शेप का था आपका, ये कहाँ पे आ जाएगा, पहले क्या था ये कि यहाँ से मिडल में आया, मिडल में आया, मिडल से यहाँ आया, आ गया, फिर नीचे आया, तो अल्टीमेट जगह कौन सी बची, ये वाली बची क्लाउड की, तो ये इमेज बन गई। अब ये इमेज कहाँ दी हुई है आपकी, ये सेकंड वाले में दी है, क्योंकि यहाँ पे स्टार भी है, ये हार्ट टाइप का भी है और ये क्लाउड भी है, तो ये सेकंड वाला आपका आंसर है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आ रहा है आपका, इसमें कोड लैंग्वेज में लिखा हुआ है ही इज वेटिंग को दिया हुआ है 269 में। कैसे लिखा है मैं बता देती हूँ। He is waiting, he is waiting को क्या नंबर दिया, 2, 6 और 9। फिर बोला she is ready is written as 915। She is ready, she is ready को कैसे दिया है, 9, 1 और 5, ठीक। फिर लास्ट में बोला he and she is written as 271। He and she को क्या नंबर दिया, 271। अब बोला है what will be the code for the word and in this language, मतलब एंड के लिए क्या कोड रहेगा। यहाँ पे हम लिख देते हैं कोने में कि हमें एंड फाइंड करना है, ठीक है। अब हमने देखा ही इज वेटिंग और शी इज रेडी, इसमें कोई नंबर कॉमन है, नंबर कॉमन है, कौन सा है, 9 नंबर कॉमन है। अगर 9 नंबर कॉमन है तो कोई वर्ड भी कॉमन होगा इसके अंदर। कौन सा वर्ड कॉमन है इसमें, इज वर्ड कॉमन है, इज दिख रहा है, इसमें भी इज दिख रहा है, यानी एक चीज तो पता चल गई कि इज जो है यहाँ पे 9 नंबर को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक। उसी तरीके से बाकी का दो देख लेते हैं, शी और रेडी बचा इसमें और ही एंड शी बचा। अब इसके अंदर शी शी कॉमन दिख रहा है तुम्हें, शी और ये शी, और नंबर क्या कॉमन है, 1 कॉमन है, यानी शी क्या है, 1 को रिप्रेजेंट कर रहा है। अब शी 1 को रिप्रेजेंट कर रहा है और ऊपर में देख लेते हैं ही वेटिंग बचा और ही और एंड बचा। ही के साथ कौन सा नंबर कॉमन है, 2 नंबर कॉमन है, ठीक। तो क्या बचा वेट, एंड में क्या बचा यहाँ पे, 7 बच गया। और हमसे क्या पूछा था कि एंड का नंबर क्या है, तो 7 नंबर इसका है, आंसर होगा 4th आपका, ठीक। ऐसे एलिमिनेट करते कंपेयर करके।
अब देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन आ रहा है थर्टीएथ आपका, three of the following four letter clusters are alike in certain way. मतलब इसमें से चार जो है यहाँ पे दिए हुए हैं, इनमें से तीन ऐसे हैं जो एक जैसे हैं एंड वन इज डिफरेंट, और एक जो है डिफरेंट है, यानी तीन ऐसे होंगे जिनका लॉजिक सेम होगा और एक का लॉजिक डिफरेंट होगा। तो हमें क्या है, ऑड वन आउट पिक करना है। ठीक, अब डिटेल में देखते हैं। एल एफ जेड दिया है, एल की पावर कितनी होती है, एल की पावर होती है आपकी बारह, एफ की छः, जेड की छब्बीस। तो डिफरेंस कितने का आ गया आपका, डिफरेंस आ गया माइनस सिक्स माइनस सिक्स का। ठीक, फिर देखा P J F, P J F का क्या रहेगा, पी आपका कितना होता है सोलह, जे दस और एफ छः, इसका डिफरेंस कितना आ रहा है माइनस छः और माइनस चार। अब यहाँ पे दो हो गया, एक माइनस छः माइनस छः, एक माइनस छः और माइनस चार। अब तीसरा देख लेते हैं, तीसरे से पता चल जाएगा कौन सा लॉजिक है। तीसरे में क्या है, टी की पावर ट्वेंटी होती है, एन की कितनी होती है फोर्टीन होती है, एच की कितनी होती है एट होती है। इस पे भी माइनस सिक्स और माइनस सिक्स आ रहा है। ठीक, डी एक्स आर में फोर, ट्वेंटी फोर और आपका अठारह, इसमें भी जब करेंगे तो माइनस छः और माइनस छः आ रहा है। यानी क्या पता चला, इसमें से जो पी जे एफ था ये ऑड वन आउट था, क्योंकि इसी में क्या बन रहा था यहाँ पे माइनस सिक्स और माइनस फोर बन रहा था लॉजिक, और बाकी सब में क्या था माइनस सिक्स और माइनस सिक्स था, तो यानी ये ऑड वन आउट हो गया। ठीक है, आई होप आप लोगों को समझ आ रहा है, और अगर कोई डाउट होगा तो आप टेलीग्राम ग्रुप पे भी टेक्स्ट करके पूछ सकते हो। ठीक है, मैं यहाँ पे मेंशन कर देती हूँ, ISC steno के नेम से आपको मिल जाएगा टेलीग्राम पे, फेसबुक और इंस्टा पे भी मिल जाएगा। ठीक है, यहाँ पे आप ऐड कर लेना ताकि आपको सारी नोटिफिकेशंस मिल जाएं। ठीक है, क्योंकि रिटर्न क्लासेस की भी स्टार्ट हो गई है, इंग्लिश का पहला लेक्चर हो चुका है, सो आई डोंट वांट आप कोई मिस करो इसमें से। ठीक है, तो आप ऐड कर लेना। अगला क्वेश्चन देखो, बहुत प्यारा क्वेश्चन है, डायरेक्शन का है और ये आपका है शैडो बेस्ड क्वेश्चन है। सबसे ज्यादा बच्चे इसी में परेशान होते हैं शैडो बेस्ड वाले के अंदर, बट इसमें आज सच कुछ है नहीं। ठीक, आराम से देखेंगे। देखो, one morning Dhwani and Preet were sitting in a park facing each other. अब इन्होंने क्या बोला, ध्वनि और प्रीत जो है पार्क में बैठे हैं, एक दूसरे को देख रहे हैं और सुबह का समय है। अब जब सुबह का टाइम है तो मतलब सूरज किस साइड होगा, सूरज आपका ईस्ट की साइड होगा, sun rises in the east होता है ना, वैसे तो हम यहाँ पे बना लेते हैं, ये हमने सन बना लिया। ठीक, ये ईस्ट की डायरेक्शन है, और अगर इवनिंग होता तो वेस्ट होता, बट हमें सिर्फ ईस्ट का बोला है। ठीक, अब क्या बोला, Dhwani and Preeta sitting in a park facing each other, मतलब ये ऐसे बैठे हैं एक दूसरे की तरफ मुंह करके, आमने सामने से आप और मैं बैठे। ठीक, Preet, if Preet shadow fell to the left of Dhwani, अगर प्रीत की शैडो जो है ध्वनि के लेफ्ट पे पड़ रही है, पहले लेफ्ट राइट बना लेते हैं, अगर ये ऐसे है तो ये लेफ्ट हो जाएगा, ये राइट हो जाएगा, ये राइट हो जाएगा, ये लेफ्ट हो जाएगा। अब क्या बोल रहे हैं कि शैडो अगर, ये शैडो जो है अगर दोनों पे पड़ेगी तो इसके लेफ्ट पे पड़ेगी, इसके राइट पे पड़ेगी, ठीक। अब देखते हैं, if Preet shadow fell to the left of Dhwani, Preet की जो शैडो है वो ध्वनि के लेफ्ट पे पड़ रही है, अगर इधर धूप गिर रही है तो शैडो तो इस साइड फॉर्म होगी ना, यानी क्या प्रीत की शैडो क्या हो रही है, fell to the left of Dhwani, तो ये ध्वनि हो गई और ये क्या हो गई, ये प्रीत हो गई, ठीक है। यहां तक समझ आया, ठीक है। अब इन्होंने क्या बोला कि प्रीत की शैडो क्या है, ध्वनि के लेफ्ट पे पड़ रही है, तो in which direction was Dhwani facing, तो ध्वनि किस तरफ देख रही थी। अब ध्वनि की डायरेक्शन क्या होगी, इस साइड सामने फेस था, यानी ये नॉर्थ की तरफ देख रही थी, और अगर प्रीत की पूछते तो प्रीत साउथ की तरफ देख रही थी, बट पूछा इन्होंने क्या कि ध्वनि किधर देख रही है, तो आंसर आ जाएगा नॉर्थ, ठीक है। अब देख लेते हैं अगला क्वेश्चन 32 नंबर। अगला क्वेश्चन कह रहा है आपका 6 friends A B C D E and F, 6 दोस्त हैं A B C D E and F, ठीक है। ये लोग क्या है, are sitting around a circular table facing the centre of the table. ये गोल टेबल पे बैठे हुए हैं सारे फ्रेंड्स, 6 के 6, ठीक। सो इससे हमें क्या पता चल गया, हमने यहाँ पे एक टेबल बना लिया गोल सा और 6 फ्रेंड्स बैठे हैं। अभी कुछ मार्क नहीं करेंगे, स्टेप बाय स्टेप देखेंगे। अब क्या बोला, A is to the immediate left of E, A जो है वो इमीडिएट लेफ्ट ऑफ ई है। हमने सपोज इमेजिन किया, ऐसे फेस किया, ये ए है, ये ई के इमीडिएट लेफ्ट पे है, यानी ई से ये लेफ्ट पे है, जस्ट लेफ्ट पे है, यानी ई इसका ये हो गया, जैसे ये ई है, ई का ये, ये साइड लेफ्ट, ये साइड राइट, तो इसने क्या बोला, ए जो है लेफ्ट पे हो गया, ठीक। फिर क्या बोला, B is to the immediate right of F, जो बी है वो कहाँ है, एफ के इमीडिएट राइट पे है। चलो हमने सपोज इमेजिन किया बी यहाँ बना दिया, ठीक है, और उसने क्या बोला कि बी क्या है, एफ के इमीडिएट राइट पे है, तो एफ का इमीडिएट राइट क्या हुआ, ये वाला हुआ, तो बी यहाँ पे है, ठीक है। फिर बोला D is second to the left of F, जो डी है वो एफ के सेकेंड लेफ्ट पे है, यानी ये एक और ये दो। अब सेकेंड लेफ्ट यानी आपका यहाँ पे, यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका, डी आ जाएगा। डी क्या है, सेकेंड लेफ्ट ऑफ एफ है, एफ के सेकेंड लेफ्ट पे है। A and C have equal number of persons between them from both the ends. तो मतलब ऐसा होगा कि ए एंड सी आमने सामने होंगे तभी तो बीच में इक्वल नंबर आएंगे, तो यानी जो खाली जगह बची आपकी ये क्या हो गई आपकी, ये सी हो गई। आप पूछ रहे हैं who is sitting between A and F, तो ए और एफ के बीच में कौन बैठा है, बी बैठा है, तो यानी आपका फोर्थ वाला आंसर हो गया, ठीक।
अगला क्वेश्चन आ रहा है आपका 33, इसमें बोल रहे हैं six friends K L M N O and P are sitting in a straight line. छह दोस्त हैं वो एक स्ट्रेट लाइन में बैठे हुए हैं, ठीक। ऑल आर फेसिंग नॉर्थ, सारे के सारे क्या है, नॉर्थ की तरफ देख रहे हैं, मतलब लाइन से बैठ गए और नॉर्थ की तरफ देख रहे हैं। तो अब पहले हम बना लेते हैं यहाँ पे, सपोज ये लाइन बना ली हमने। अब बोला इन्होंने K is between M and N. अब बोला कि जो K है, मैंने यहाँ K बना लिया, K क्या है, बिटवीन M और N, यानी K जो है M और N के बीच में है। मैंने इमेजिन किया ये M है, ये आपका N है। O is third to the right of M. O क्या है, थर्ड राइट पे है, यानी एक तो ये हो गया राइट, ये राइट साइड है M की और ये लेफ्ट साइड है, ठीक। तो उसने क्या बोला, O क्या है, थर्ड राइट, पहले पे तो K हो गया, N हो गया, ये O आ गया। O क्या हुआ आपका, थर्ड राइट पे है M से। P is third to the left of K, P जो है थर्ड लेफ्ट पे है K के। अब लेफ्ट तो इधर हुआ, M इधर है, यहाँ कोई होगा, अब यहाँ पे थर्ड लेफ्ट, तो यानी यहाँ पे क्या आ गया, P आ गया। फिर बोला M is to the immediate right of L, L के इमीडिएट राइट पे कौन है, M है, हाँ है, L के इमीडिएट राइट पे M दिया हुआ है यहाँ पे, ठीक है। अब क्या पूछ रहे हैं, which two persons are sitting at the corner, मतलब दोनों कॉर्नर्स पे कौन कौन से पर्सन्स बैठे हुए हैं। सिंपल सी बात है, इधर से P बैठा हुआ, इधर से O बैठा है, तो यानी P एंड O बैठे हुए हैं। तो ये आपका सेकंड वाला आंसर हो गया, ठीक है। सो देख लेते हैं अगला क्वेश्चन नंबर 34। 34 क्वेश्चन कह रहा है select the option that is related to the third letter cluster in the same way as the second letter cluster is related to the first letter cluster. Basically बताना है जो प्रीस्ट दिया है, इसका टर्म यहाँ पे दिया हुआ है ऐसे, मैं बना के दिखा देती हूँ आप लोगों को। P R I E S O T, priest दिया है, इसको ऐसे अरेंज करके दिया हुआ है T S R P I और ई, ठीक है। तो पूछ रहे हैं अंपायर कैसे लिखा जाएगा, U M P I R E. ये जो क्वेश्चन है आपका डिसेंडिंग ऑर्डर पे क्वेश्चन है, मैं यहाँ पे लिख रही हूँ। अच्छा लॉजिक है इसका, काफी ध्यान से देखना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्रीस्ट का नंबर क्या होता है, पी का 16, आर का 18, आई का 9, ई का 5, एस का 19 और टी का 20। उसी तरीके से टी 20, एस 19, आर 18, पी 16, आई 9 और ई आपका 5। अब इसमें क्या किया है, जो सबसे बड़ा नंबर है यहाँ पे कैसे जंबल करके दिया हुआ है ये, अब जो सबसे बड़ा नंबर है वो यहाँ आएगा, फिर उससे छोटा, उससे छोटा, ऐसे करके। तो 20 क्या था, सबसे बड़ा 20 था, यहाँ पे 20 दिख गया। 20 से छोटा क्या था, 19 था, यहाँ 19 आ गया। फिर 18 था तो यहाँ आर आ गया, ऐसे करके दिया हुआ है। इसी तरीके से अंपायर में बनाएंगे। अंपायर में क्या है ये, 21, 13, 16, आई नाइन, आर अठारह, ई पाँच। अब सबसे बड़ा नंबर कौन सा है इसमें, यू वाला है तो यू आएगा। फिर उससे छोटा कौन सा है आपका, 18 वाला है, आर आएगा। मैं नंबर लिख देती हूँ, फिर 18 से छोटा 16 है तो पी बन जाएगा। 16 से छोटा कौन सा है, 13, यानी एम हो गया आपका। फिर उससे छोटा आपका आई और फिर ई, ठीक, ये बन रहा है। ये कहाँ दिया हुआ है, U R P M I E, ये रहा सेकंड वाला आपका आंसर हो गया, ठीक है। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है 35 वाला, बहुत इजी है, वेन डायग्राम का है। बोला हुआ है मेल्स, फीमेल्स और डॉटर। अब सिंपल सी बात है, फीमेल्स हैं और डॉटर है। अगर डॉटर है, किसी की बेटी हो तो लड़की तो होगी, सिंपल सी बात है, अब आदमी तो नहीं हो सकती ना। तो यहाँ पे कौन सी वाली फिगर है जो कह रही है, ये पहली वाली कह रही है। कैसे, ये सर्कल बना लिया हमने यहाँ पे। अगर आप डॉटर हो तो मतलब आप फीमेल तो हो ही, ठीक, और मेल्स अलग हो जाएगा। तो ये आपका पहला वाला लॉजिक है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आ रहा है 36 नंबर आपका, कि इसमें से आपको करेक्ट ऑर्डर चूज करना है जो मीनिंगफुल अरेंजमेंट दे रहा है इसका, ठीक है। अब सबसे पहले क्या होता है, आप कोई भी चीज़ है, अगर आप सबसे पहले क्या करोगे, आप प्लांटेट प्लांटेशन करोगे, प्लांट करोगे, उसे बोओगे, ठीक है। तो सेकंड नंबर पहला आया। प्लांट करने के बाद आप क्या करोगे, आप उसे हार्वेस्ट करोगे, ठीक है। तो ये 3 नंबर, 2 और 3। हार्वेस्ट करने के बाद क्या करोगे आप लोग, हार्वेस्ट करने के बाद उसे आप प्रोसेस करोगे, फूड प्रोसेसिंग हो गया, आप ले आए गेहूं ले आए, फूड प्रोसेसिंग करी आपने। उसके बाद क्या होगा, पैकेजिंग होगी और फिर क्या होगा, सुपर स्टोर में जाएगा। तो 5 और ये 4, तो ऑर्डर क्या बन गया, 2 3 1 5 4। कहाँ दिया हुआ है, यहाँ दिया हुआ है, ठीक है। आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है आपका, in a certain code language jigsaw is written as B O H T E X और bluff is written as C M A G G. How will movement will be written in that language. अब यहाँ पे बता दिए कि किसे कैसा लिखा गया है। जैसे जिगसॉ लिखा है Z I G S A W, इसे कैसा लिखा गया है, वॉर्टेक्स लिखा गया है B O H T E X. काफी अच्छा क्वेश्चन है, आराम से देखना ये। और ब्लफ को कैसे लिखा गया है, B L U double F is written as C M A double G. अब इसके अंदर बहुत ही प्यारा कंसेप्ट है। इसके अंदर क्या हो रहा है कि कॉन्सोनेंट के बाद कॉन्सोनेंट आ रहा है और वॉवल के बाद वॉवल आ रहा है। मैं यहाँ पे लिख के दे रही हूँ, कॉन्सोनेंट के बाद कॉन्सोनेंट देखेंगे और वॉवल के बाद वॉवल आएगा। कैसे आएगा देख लेते हैं। अब जैसे यहाँ पे जिगसॉ है, यहाँ पे इसका हम नंबरिंग लिख लेते हैं, 26 लिख लिया, 9 7 आपका 19 1 और 23। इसी तरीके से बी का 2 हो गया, ओ का 15, H A T twenty, E five और एक्स ट्वेंटी फोर, ठीक है। अब हमने देखा पहला लेटर क्या दिया है यहाँ पे, जेड दिया है। जेड के बाद जेड क्या है, कॉन्सोनेंट है। कॉन्सोनेंट के बाद क्या आएगा आपका, जेड के बाद ए आता है, बट ए तो वॉवल है, उसमें क्या दिया, नेक्स्ट लेटर दिया, मतलब कॉन्सोनेंट के कॉन्सोनेंट। जेड के बाद क्या आ गया अगला कॉन्सोनेंट, बी आ गया। उसी तरीके से आई दिया है, आई क्या है, वॉवल है, ए ई आई ओ यू होता है। आई के बाद क्या आता है, मैं यहाँ पे लिख देती हूँ ए ई, आई, ओ और यू। अब क्या दिया था, आई था, आई का नेक्स्ट वॉवल क्या है, ओ, तो यहाँ पे ओ दे दिया है। इससे हमें क्या पता चला कि कॉन्सोनेंट के बाद ये लोग कॉन्सोनेंट ले रहे हैं और वॉवल के तुरंत बाद वॉवल ले रहे हैं, ऐसे चल रहा है, ठीक है। अब जी दिया है, जी के बाद एच अगला ही था कॉन्सोनेंट तो आ गया, फिर एस के बाद टी आ गया। अब ए क्या है, ए वॉवल है, ए के बाद कौन सा आएगा, ई आना चाहिए, तो यहाँ ई दिया है, तो ये फॉर्मूला इसमें लगेगा। अब हम देख लेते हैं वर्ड क्या डिकोड करना है। वर्ड है आपका movement, M O V E M E N T, movement. M के बाद अगला लेटर कौन सा आएगा, एम कॉन्सोनेंट है तो एम के बाद अगला एन आ गया। ओ के बाद, ओ के बाद कौन सा है वॉवल, यू, तो यहाँ यू आ जाएगा। सिमिलरली we के बाद, वी आपका कॉन्सोनेंट है तो डब्ल्यू। ई के बाद क्या आएगा, ई के बाद आई आता है, आई। इसी तरीके से आगे एन, आई, पी और वी बन जाएगा। तो आंसर क्या हो गया, ये वाला फोर्थ वाला ऑप्शन आपका, ठीक है। नेक्स्ट देखो, आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन 38 में दिया हुआ है, आपको नंबर सीरीज दी रखी है यहाँ पे और आइडेंटिफाई करना है इस क्वेश्चन मार्क की जगह पे क्या आएगा, ठीक है। मैं यहाँ पे लिख देती हूँ 1 2 4 4 9 6, फिर गैप दे रहे हैं, फिर है आपका 8 25 और 10, ठीक। अब इस पे कैसे नंबर बन रहा है, ऐसे बन रहा है, 2 दिखा, 2 के बाद 4 है, फिर 6 है, तो प्लस टू वाला चल रहा है। सिमिलरली 8 आ रहा है तो यहाँ पे प्लस टू की सीरीज चल रही है, प्लस टू प्लस टू, एट का प्लस टू टेन, ठीक। और नीचे वाले में क्या हो रहा है, 1 के बाद 4 आ रहा है यानी प्लस थ्री, फोर के बाद क्या आ रहा है 9 यानी 5, फिर आपका क्या आ जाएगा 7, तो ये ऑड सीरीज चल रही है। 7 यहाँ ऐड हुआ तो क्या आ गया 16, फिर आगे क्या आ जाएगा इसके 9 आ जाएगा प्लस नाइन। तो सीरीज क्या हुई प्लस टू प्लस टू वाली और ऑड नंबर की सीरीज 3 प्लस फाइव प्लस सेवन प्लस नाइन वाली, ठीक है। तो आंसर आपका आ गया यहाँ पे 16। आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन आपका है, इसमें मिसिंग आपको इमेज फाइंड करनी है। अब आपने यहाँ पे देखा होगा, आपको यहाँ पे एरो क्या है ऊपर की तरफ बनी है, यानी ये 12 पे इशारा कर रही है। इस साइड राइट साइड पे बनी है यानी 3 पी एम, नीचे 6, तो क्या बच गया 9 बच गया। तो 9 नंबर कहाँ वो हो रहा है यहाँ पे, ये पहला वाला ऑप्शन ही है। इस साइड प्लस आपने देखा कि ये जो सर्कल था आपका ये कैसे घूम रहा है, इस डायरेक्शन में घूम रहा है ऐसे, फिर इधर आ गया तो ये ऑटोमेटिकली ये वाला हो गया आपका, ठीक है। तो फर्स्ट इसका आंसर है। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया है कि which number will replace the question mark. मैं यहाँ पे लिख देती हूँ सीरीज 55, 68, 81, 94, डैश और 120। इसमें आपका क्या है डिफरेंस वाला क्वेश्चन है। यहाँ पे आपका जो है 13 का डिफरेंस आ रहा है, प्लस थर्टीन, प्लस थर्टीन, प्लस थर्टीन, ऐसे करके यहाँ पे भी प्लस थर्टीन। तो आंसर क्या आ गया इसमें आपका 107। ठीक है, 107 में जब 13 ऐड करेंगे तो ये 120 ही आएगा। ठीक है, तो आंसर आपका ये थर्ड वाला हो गया। अगला क्वेश्चन आ रहा है आपका 41 वाला। इसमें बोल रहे हैं which number will replace the question mark in the given series. यहाँ पे सीरीज दे रखी है 115, 107, 98, 88, 77 और 65। अब लास्ट वाला निकालना है इसके अंदर। अब हम देख रहे हैं कि 115 में क्या हो रहा है, अब 107 हो रहा है, यानी कुछ माइनस हो रहा है। कितना माइनस हो रहा है? माइनस एट हो रहा है। तो यहाँ पे वैल्यू क्या आ रही है? 107। फिर 107 में से 98 हो रहा है, कुछ अमाउंट माइनस हो रहा है, ये माइनस नाइन हो रहा है इसमें। ठीक है, फिर 98 में से 88 माइनस किया तो कितना आ गया? माइनस टेन। उसी तरीके से आपका 88 में से 77 माइनस हुआ, माइनस इलेवन, ये आपका माइनस ट्वेल्व, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा? माइनस थर्टीन। तो 65 में से जब 13 माइनस करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा 52। तो यहाँ पे दिया हुआ है। ठीक है, ये आपका आंसर है फर्स्ट वाला। आइए देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। डायरेक्शन का क्वेश्चन है, बहुत इजी क्वेश्चन है। बेसिकली क्या होता है, क्वेश्चन में जितना लेंदी क्वेश्चन होता है ना वो उतना आसान होता है, क्योंकि इन्फॉर्मेशन मिल जाती है तो आप आसानी से सॉल्व कर सकते हो। तो क्वेश्चन की लेंथ देख के डरना नहीं है। ठीक है, देखो, Suyesh starts walking from his office and walks 40 meters towards south. अब क्या है, वो अपने ऑफिस से, ये इसका ऑफिस है, यहाँ से वो क्या कर रहा है, 40 मीटर साउथ जा रहा है, ये 40 मीटर साउथ चला गया। ठीक है, 40 meters towards south. From there he turns right and walks 35 meter. वहां से वो राइट टर्न लेता है और 35 मीटर चलता है। And then he turns right again and walks 70 meter. अब यहाँ से वो दोबारा से राइट टर्न लेगा और 70 मीटर चलेगा। यहाँ से यहाँ तक तो 40 था आपका, ये 40 था, और यहाँ पे ऊपर थोड़ा सा और ऐड कर देंगे, ये आ जाएगा आपका 30, तो जाके टोटल बनेगा कितना, 70, जो ये कह रहे हैं कि 70 मीटर चला है। ठीक है, finally he turns right one more time and walk 75 metre. अब यहाँ से फिर से राइट लेगा और कितना चलेगा ये, 75 मीटर, तो ये इतना, ये टोटल 75 मीटर चला। यहाँ तक 35 था, यहाँ पे 40 ऐड हो गया। ठीक है, अब क्या आ रहा है, 75 metre to reach his home. यहाँ पे इसका घर आ गया, ये घर पहुंच गया आपने। ठीक है, ये हमने घर बना दिया। अब पूछ रहे हैं what is the shortest distance between his office and home. तो मतलब ये होम और ऑफिस में शॉर्टेस्ट डिस्टेंस कितना है। अब हमें पता है ये 35 इतना था, ये 40 इतना था। ठीक है, तो ये इतना पार्ट तो 40 हो गया आपका, ये वाला, फिर इतना पार्ट जो था ये 30 हो गया, तो हमें ये वाला फाइंड करना है। हमारे पास परपेंडिकुलर भी आ गया और आपका बेस भी आ गया। अब हाइपोटेन्यूज का डिस्टेंस निकालना है। ठीक है, तो जब हम बनाएंगे तो ये ऐसे बनेगा, 40 का स्क्वायर प्लस थर्टी का स्क्वायर कितना हो जाएगा, फोर्टी का स्क्वायर कितना हुआ सिक्सटीन हंड्रेड, थर्टी का नाइन हंड्रेड, तो ट्वेंटी फाइव हंड्रेड हो गया। अंडर रूट से हटाया, कितना हो गया पचास, तो कितना डिस्टेंस आया शॉर्टेस्ट फिफ्टी मीटर जो दिया हुआ है यहाँ पे, तो फिफ्टी मीटर यहाँ पे करेक्ट है। ठीक है, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस उसका कहाँ से, उसका ऑफिस से उसके घर तक। ठीक है, सो सेकंड क्वेश्चन ठीक है आपका, सेकंड वाला जो ऑप्शन दिया है वो ठीक है। आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन, सलॉक का क्वेश्चन है, काफी इजी है। इसमें बोल रहे हैं ऑल टीचर्स आर इंजीनियर, बोल रहे हैं कि सारे टीचर क्या हैं, इंजीनियर हैं। हमने टीचर बना दिया। फिर क्या बोला, ये सब क्या है, इंजीनियर है, ये इंजीनियर का बन गया। ठीक है, फिर बोला ऑल क्लर्क्स आर टीचर, जितने भी क्लर्क हैं वो सब क्या है, टीचर है। अब कंक्लूजन में पूछ रहे हैं ये लोग, क्या सम इंजीनियर आर क्लर्क, क्या कुछ सारे कुछ इंजीनियर जो हैं क्या वो क्लर्क हैं, हाँ है। ठीक है, सम टीचर आर क्लर्क, क्या कुछ टीचर क्लर्क हैं, है, ये भी स्टेटमेंट ठीक है। Some clerk are not engineer, कुछ क्लर्क जो है इंजीनियर नहीं है, ये गलत है। तो इससे हमें क्या पता चला कि कंक्लूजन आपका वन एंड टू करेक्ट है, यानी आपका थर्ड वाला ऑप्शन सही होगा। ठीक है, आगे देखते हैं। अगला क्वेश्चन आ रहा है आपका ब्लड रिलेशन का। इसमें बोल रहे हैं pointing towards a boy Sarika said he is my sister son's father's wife only sister son. दिखने में काफी बड़ा लग रहा है क्वेश्चन बट इजी है। How is Sarika related to the boy, अब सारिका कैसे रिलेटेड है उस लड़के से। अब पहले क्या बोला उसने, pointing towards the boy Sarika said, Sarika ने लड़के की तरफ देख के बोला he is my sister son, ये सारिका है, सारिका बोल रही है he is my sister son, Sarika की जो बहन है उसका बेटा, इसकी बात हो रही है यहाँ पे। सिस्टर सन्स फादर, सिस्टर का जो सन है इसका फादर, ये आ गया यहाँ पे फादर। फादर्स वाइफ, फादर की वाइफ कौन सी हुई, यही सेम सिस्टर हो गई। Wife's only sister, sister son, तो ये सारिका का बेटा यहाँ पे। अब पूछा क्या, how is Sarika related to the boy, जो सारिका है कैसे उस लड़के से रिलेटेड है। ऑब्वियस सी बात है, सारिका अगर सारिका का बेटा तो सारिका कौन हुई, उसकी माँ हुई, तो आंसर क्या हो जाएगा, मदर हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन आपका फोर होगा इसमें। आइए देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका मैथमेटिकल साइंस का। ये वाला जो क्वेश्चन है ये आप ऑप्शंस के हिसाब से सॉल्व करते हो। ठीक है, इसको ऐसे करेंगे, ऑप्शन बेस्ड होता है। पहला देख लेते हैं, मैं पहले यहाँ पे नंबर लिख रही हूँ thirty, three, sixteen, four, twenty four और आपका सेवेंटी। पहला वाला देखो, पहले वाले में क्या हो रहा है, थर्टी प्लस थ्री into sixteen minus four divided by twenty four. यहाँ पे इक्वल टू करेंगे, हमें एक चीज का ध्यान रखना है, जो ये लेफ्ट हैंड साइड है और आपका ये R H S right hand side है, जो भी आपकी वैल्यू आएगी वो 70 के इक्वल होनी चाहिए, ठीक है। बट यहाँ पे हमने देखा यहाँ तो डिवाइड ही नहीं हो रहा 424 से, तो ये वाला ऑप्शन गलत है आपका, ठीक है। इसी तरीके से हमने जो है आपका सेकंड वाला देखा, सेकंड वाले में क्या है, इंटू है, 30 इंटू 3 डिवाइडेड बाय 16। अब इतने में ही पता चल गया यहाँ पे डिवाइड नहीं होगा तो यहाँ इक्वल कैसे होगा, यहाँ पे इक्वल नहीं होगा, यानी ये वाला ऑप्शन भी आपका गलत है। थर्ड वाला देखो, थर्ड वाले में क्या है, 30 divided by 3 into sixteen minus four plus twenty four. ये वाला क्या हो रहा है आपका, 30 को 3 से डिवाइड किया कितना आया, 10 into sixteen minus four plus twenty four, और यहाँ पे इक्वल टू में 70 था, ये 160 हो गया, ये वैल्यू तो वैसे ही बड़ी हो गई यहाँ पे 70 से, तो ये भी नहीं हो सकता। तो यानी जो ऑप्शन नंबर 4 दिया है ये आपका सही है, ठीक है। आप अब अगला देख लेते हैं एक बारी। आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन में बोल रहे हैं कोड लैंग्वेज में वर्ड दिया हुआ है बायोनेट, इसको लिखा गया इस नंबर में और जोक वर्ड को लिखा गया इस नंबर पे, तो हैप्पियर को कैसे लिखेंगे, मैं यहाँ पे पहले बना देती हूँ, B A Y O N E T. Bayonet को कैसे लिखा है, 2176552। वैसे ही जोक वर्ड को लिखा हुआ है 1625। तो हमें निकालना है हैप्पियर का term, H A double P I E और आर। अब इसमें क्या हो रहा है, बी की वैल्यू 2 है, ए की वैल्यू 1 है, दिख रहा है डायरेक्ट। वाई का नंबर कितना होता है, 25 होता है। इसमें क्या है, वैल्यू ऐड कर दी है, 2 और 5 को ऐड कर देंगे क्या आएगा, 7। ओ का क्या होता है, 15 होता है, तो 1 और 5 को ऐड करेंगे क्या आएगा, 6। उसी तरीके से एन 14 होता है, 1 प्लस 4 कर देंगे क्या आ जाएगा, 5। तो ऐसे करके इन्होंने ऐड किया हुआ है। तो जब हम हैप्पियर पे जाएंगे, पहले हम वैल्यू लिख लेते हैं, एच का 8 हो गया, 1, पी सिक्सटीन आपका, फिर से P sixteen, I nine, E five, R eighteen. H का तो एच ही रहेगा यहाँ पे, 8 ही रहेगा, वो आपका ए का भी 1 ही रहेगा, 16 का 6 प्लस 1 हो जाएगा तो 7 हो जाएगा, इसमें भी 7 हो जाएगा, 9 5 और 9। तो ये ऑप्शन कहाँ दिया है, ये सेकंड वाले ऑप्शन में दिया है, 8 1 डबल सेवन नाइन फाइव नाइन, ठीक है। तो सेकंड ऑप्शन आपका करेक्ट है इसमें। अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन आ रहा है आपका सिलॉक का, इसे हम वेन डायग्राम के थ्रू देख रहे हैं। इसमें दिया हुआ है सम प्लांट्स आर फ्लावर्स, कुछ प्लांट जो है, ये हमने प्लांट बना लिया, ये क्या है, ये फ्लावर्स हैं, ठीक है। फिर क्या बोला, सम फ्लावर्स आर फ्रूट, कुछ फ्लावर जो है फ्रूट है।
लास्ट दिया है ऑल फ्लावर्स आर गार्डन, जितने भी फ्लावर्स हैं वो क्या है, गार्डन है। तो ये आपकी इमेज रेडी हो गई। ठीक, अब देखते हैं कंक्लूजन। कंक्लूजन में क्या बोला है, some garden are plant, some garden ये गार्डन है, आर प्लांट्स, ठीक है, हो जाएगा ये। सम फ्रूट आर गार्डन, यहाँ पे दिया हुआ है सम फ्रूट आर गार्डन, ठीक है। सम गार्डन आर फ्लावर, ये तो गार्डन यहाँ पे दिया हुआ है फ्लावर के यहाँ पे, तो ये भी ठीक है। यानी तीनों कंक्लूजन बन रहे हैं, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ऑल कंक्लूजन फॉलो, फोर्थ आपका सही ऑप्शन है। ठीक है, आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन कह रहा है which two signs and two numbers should be interchanged in the following equation to make it correct. मतलब ऐसे कौन से दो साइंस हैं और कौन से दो नंबर्स हैं जिन्हें जब हम इंटरचेंज करेंगे तो आपका स्टेटमेंट जो है ये 88 बराबर आ जाएगा, ये बोल रहे हैं। ये क्वेश्चन क्या है, ऑप्शन बेस्ड होते हैं, एलिमिनेट करके हम देखते हैं इसमें। ठीक है, ऑप्शन बेस्ड है, मैंने लिख दिया है। पहला वाला देख लेते हैं। पहले मैं ऊपर क्वेश्चन लिख रही हूँ यहाँ पे, 14 into eight plus sixty four divided by thirty two minus two is equal to eighty eight. ये मैंने क्वेश्चन लिख दिया। अब पहला वाला ऑप्शन चेक कर रहे हैं, ठीक है, पहला वाला। अब इसमें जो 32 है उसको हम रिप्लेस करके 64 लिखेंगे उसकी जगह पे, और 64 की जगह पे 32 लिखेंगे, और प्लस की जगह पे डिवाइड और डिवाइड की जगह प्लस। तो मैं स्टेटमेंट यहाँ पे फॉर्म कर रही हूँ, ठीक है। 14 इंटू एट प्लस की जगह पे डिवाइड आ जाएगा, 64 की जगह पे 32 आ जाएगा, फिर यहाँ पे 32 की जगह पे 64 और माइनस टू। अब यहाँ पे हमने देखा आपका 8 डिवाइडेड बाय 32 दिया है, डिविजिबल नहीं है ये, तो यहाँ पे क्या है, आना क्या था, इक्वल टू होना था, पर ये बनेगा नहीं, इसलिए ये वाला ऑप्शन आपका गलत है, पहला वाला। सिमिलरली सेकंड वाला आ रहा है आपका, सेकंड वाले में बन रहा है आपकी स्टेटमेंट 14 की जगह पे आप 2 यूज करोगे और 2 की जगह पे 14, सिमिलरली इनटू की जगह पे प्लस और प्लस की जगह पे इनटू। अब मैं स्टेटमेंट फॉर्म कर रही हूँ, यहाँ पे हो जाएगा 2 plus eight into sixty four divided by thirty two minus fourteen, और बराबर में क्या आना चाहिए, 88 आना चाहिए। बट यहाँ पे हम देख रहे हैं 64 को 32 से करेंगे क्या होगा, यहाँ पे, यहाँ पे आ जाएगा आपका 2 आ जाएगा, पर ये जो बन रहा है अमाउंट 2 प्लस एट इंटू टू माइनस फोर्टीन, ये आपका अमाउंट जो है छोटा बन रहा है 88 से, इसलिए ये वाला ऑप्शन भी आपका गलत हो जाएगा, सेकंड वाला। ठीक, अब थर्ड वाला देख लो, ये मैं नंबर डाल दिया मैंने यहाँ पे सेकंड ऑप्शन। अब थर्ड वाला बता रही हूँ। थर्ड वाले में आपका 8 और 32 को रिप्लेस करना है, इनटू और प्लस को आपस में इंटरचेंज करना है। तो यहाँ पे इक्वेशन बनेगी 14 plus 32 into sixty four divided by eight माइनस टू और यहाँ पे 88 दिया हुआ है, ठीक है। यहाँ पे हमने देखा 64 डिवाइडेड बाय 8 यहाँ पे आ रहा है, ये 8 आ रहा है। यहाँ पे कितना है, 32 इंटू ये है 14 प्लस करके माइनस टू। ये जो आपका एल एच एस आ रहा है ये बड़ा बन रहा है यहाँ पे 88 से। एल एच एस क्या है, बड़ा बन रहा है आर एच एस से, जबकि आना क्या चाहिए था, बराबर आना चाहिए था। तो ये वाला ऑप्शन भी गलत है, यानी जो लास्ट ऑप्शन दिया था आपका ये वाला, ये सही है, ठीक है। आगे देखते हैं, आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन, 49 क्वेश्चन है। ये कैलेंडर का क्वेश्चन है, काफी इजी क्वेश्चन है। क्वेश्चन में दिया हुआ है इफ 16 जनवरी 2015 वाज फ्राइडे, 16 जनवरी 2015 क्या है, फ्राइडे है, then what was the day of the week on 16 Jan 2010। मतलब अभी क्या है, 16 जनवरी 2015 दिया है, अभी का टाइम बता दिया है, 16 जनवरी 2015 क्या है, फ्राइडे आ रहा है, ठीक है। अब बोल रहे हैं कि पहले के टाइम में कि आपका 16 जनवरी 2010 में कौन सा दिन था, ये फाइंड आउट करना है यहाँ पे, ठीक है, कौन सा दिन था ये फाइंड करना है। सो आपका ये 16 जान से 16 जान कट गया, 2015 में से 2010 में कितना डिफरेंस हुआ, 5 का डिफरेंस हुआ, ठीक है, 5 का डिफरेंस आ गया। अब इस 2015 से 2010 में कितने लीप ईयर है आपके, ये बताना है इसके अंदर। तो लीप ईयर कितने हैं इसमें, एक है, वो कौन सा है, 2012। तो यानी हमें पता चल गया कि एक लीप ईयर है, तो बाकी क्या होंगे, ऑर्डिनरी ईयर होंगे। तो यहाँ पे 5 में से 4 क्या हो गए आपके, ऑर्डिनरी ईयर हो गए, और एक आपका यहाँ पे लीप ईयर हो गया, ठीक है। अब इसके अंदर जो आपके 4 ऑर्डिनरी ईयर थे, इसमें ऑड डे कितने हैं, इसमें आपके ऑड डे होते हैं एक, तो इसको इंटू वन कर देंगे। और लीप ईयर में जो आपका ऑड डे होता है वो 2 होता है, तो जब मल्टीप्लाई किया तो क्या बना, फोर वन ज़ा फोर, वन टू ज़ा टू, यानी फोर प्लस टू कितना हुआ, सिक्स, सिक्स आ गया। अब हमें बताना है, अब 6 जो है, अब 6 में क्या करेंगे, इन्होंने बोला कि आपको बताना है कि फ्राइडे से जो है 2015 में फ्राइडे था, तो 2010 में क्या होगा। अब इसमें हम क्या करेंगे, या तो हम इसमें करेंगे माइनस सिक्स, फ्राइडे से पहले जाएंगे 6 दिन पहले, या हम ऐसा कर सकते हैं प्लस वन, फ्राइडे में एक दिन और ऐड कर देंगे, या हो जाएगा आपका प्लस वन, ठीक है। तो अगर आप माइनस सिक्स करोगे तो भी क्या आएगा, फ्राइडे से 6 दिन पहले गए तो क्या हुआ आपका, सैटरडे आ रहा है। और अगर आप फ्राइडे में एक दिन भी ऐड करोगे आगे तो क्या आ जाएगा, तब भी सैटरडे आएगा। तो आंसर क्या हो गया आपका, ये सैटरडे। तो फर्स्ट ऑप्शन आपका ठीक है इसके अंदर, ठीक है। अगला देखते हैं, आइए देखते हैं लास्ट क्वेश्चन फिफ्टियथ नंबर वाला। इसके अंदर है आपको लॉजिकल एंड मीनिंगफुल ऑर्डर में अरेंज करना है। आपको टर्म्स दिए हुए हैं, पहला बोला हुआ है वियरिंग, फिर मेजरमेंट, डिजाइनर ड्रेस टू स्टिचिंग। अब सिंपल सी बात है, सबसे पहले क्या होगा आपका, आपका पहले आप मेजरमेंट लोगे किसी भी चीज की, तो ये सेकंड नंबर हो गया पहले, ठीक है। मेजरमेंट के बाद क्या होगा, आप उसको मेजर करोगे, स्टिच करोगे उसको, तो सेकंड नंबर क्या आएगा, स्टिचिंग। तो 2 के बाद क्या आ गया, 4। स्टिच होने के बाद ड्रेस जो हो जाएगी तैयार हो जाएगी, डिजाइनर ड्रेस बन जाएगी, तो थर्ड वाला ऑप्शन। और लास्ट क्या है, 1, वियरिंग, ठीक है। तो ऑर्डर क्या बना आपका, 2 4 3 1।
यहाँ पे दिया हुआ है टू फोर थ्री वन, तो फोर्थ ऑप्शन आपका करेक्ट है। ठीक, आई होप आप लोगों को सारे क्वेश्चन समझ आ गए हैं। अगर किसी भी क्वेश्चन में डाउट है तो आप वीडियो के नीचे जो है कमेंट करके पूछ लेना, हम आपके डाउट्स क्लियर कर देंगे। एंड अगर आप लोग नए हैं इस चैनल पे तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें ताकि कोई भी नोटिफिकेशन आप लोगों से मिस ना हो। रिटन क्लासेस हमारी स्टार्ट हो चुकी हैं, इंग्लिश की जो है क्लासेस चल रही हैं, उसका शेड्यूल वेडनेसडे और संडे का है। सो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगी, आप लोग जो है टेलीग्राम पे भी ऐड कर लेना ताकि मिस ना हो। ठीक है, मैं यहाँ पे चैनल का नाम लिख रही हूँ, ISC steno के नाम से है, इसे आप टेलीग्राम पे ऐड कर लो। ठीक है, और फेसबुक और इंस्टा पे भी कर लेना, सब जगह नोटिफिकेशन आती हैं हम लोगों की। ठीक, ताकि कोई भी अगर वीडियो आती है तो आपका मिस ना हो। ओके, आई होप आप लोगों को पसंद आया है। Thank you.